Hello friends, welcome to Saraswati classes. जैसा कि स्टूडेंट आपको ध्यान है कि DSSSB exam के जर्नल पेपर के लिए अपनों ने DSSSB selection series start कर रखी है। इस सीरीज में स्टूडेंट अपने उन्हीं क्वेश्चनों को टच करते हैं जिस प्रकार के क्वेश्चन DSSSB अपने ऑनलाइन एग्जाम में पुट कर रहा है। और इस सीरीज में आज का जो हमारा सेक्शन है वो है मैथ का लेक्चर नंबर टू। इससे पहले सेक्शन अपना हिंदी हो चुका है, रीजनिंग हो चुका है, इंग्लिश हो चुका है और जीके का भी हो चुका है। तो जिन स्टूडेंट ने वो लेक्चर नहीं देखे तो आप जाके देख सकते हो, वो लेक्चर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। इसी सीरीज के साथ स्टूडेंट अपनों ने एक सीरीज और स्टार्ट कर रखी है, वो है प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाने की। और वो जो लेक्चर है वो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। आपको उससे पूरा पूरा पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन DSSSB ने अपने लास्ट ईयर के एग्जाम में पूछे थे। और ये जो DSSSB selection series है ये टिल आपके जब तक एग्जाम नहीं होंगे तब तक चलेगी और लगातार कम से कम हर टॉपिक या हर क्वेश्चन को अपने चार चार पांच पांच बार टच करेंगे ताकि जब आपका एग्जाम हो तो आप इजीली से उन क्वेश्चनों को हैंडल कर पाएं। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट आज का, एक कार पांच घंटे में 240 किलोमीटर की दूरी तय करती है। एक car covers a distance of 240 kilometre in five hours. यदि वह अपनी सामान्य गति से आधी गति से यात्रा करती है तो उसी दूरी को तय करने में कितना अधिक समय लगेगा। लास्ट वाली लाइन देखिए, उसी दूरी, उसी दूरी मतलब 240 किलोमीटर दूरी को तय करने में कितना अधिक समय लगेगा। तो क्वेश्चन को बनाते हैं अपने। तो आपको यहां एक लाइन दे रखी है, सामान्य गति से आधी गति। अब देखिए यहां से अपने उस कार की स्पीड निकाल सकते हैं। अपने को स्पीड निकालने का एक फॉर्मूला है अपने पास। स्पीड निकालने का क्या फॉर्मूला है, डी अपॉन टी, यानी डिस्टेंस कितनी तय की उसने 240 किलोमीटर और टाइम कितना है 5 आवर्स। अगर मैं 240 को 5 से काटता हूं तो 48 आता है, तो यानी उसकी स्पीड कितनी होगी 48 किलोमीटर प्रति आवर्स। ये उसकी नॉर्मल स्पीड थी। क्या थी उसकी नॉर्मल स्पीड थी। अब उसने कहा है कि जो आपकी नॉर्मल स्पीड है इसको हाफ कर दो। क्या कर दो, हाफ, यानी अब मैंने उसकी स्पीड कर दी 24 किलोमीटर प्रति आवर्स। अब कह रहा है कि उसे 240 किलोमीटर दूरी तय करने में कितना टाइम लगेगा। अब मैं आपको फिर समझाता हूं। देखिए यहां से अपनों ने उसकी नॉर्मल स्पीड निकाली। नॉर्मल स्पीड कितनी निकली थी, 48 किलोमीटर प्रति आवर्स।
अगर कह रहा है कि आधी गति कर दें, यानी उसकी नॉर्मल स्पीड की अपने क्या कर दें, हाफ स्पीड कर दें, तो उसकी हाफ स्पीड हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, 24 किलोमीटर। कितनी हो जाएगी, 24 किलोमीटर प्रति आवर। यानी एक घंटे में वो पहले 48 किलोमीटर चल रही थी, अब एक घंटे में कितना चलेगी वो, 24 किलोमीटर। तो उसे उतनी ही सेम डिस्टेंस तय करनी है। कितनी तय की थी उसने पहले, 240। एक घंटे में वो 24 किलोमीटर चल रही है, तो 240 कितने घंटे में चलेगी, वो चलेगी 10 आवर्स में। और यहां से आते सारे 10 आवर आते सारी आप इसको 10 आवर टिक कर देते, लेकिन उसने एक चीज स्पेशल मेंशन की है, उसी दूरी को तय करने में कितना अधिक समय लगेगा। 24 किलोमीटर से स्टूडेंट वो 24 किलोमीटर से 10 आवर्स ले रहा है और 48 किलोमीटर से वो कितने ले रहा था, 5 आवर। कितने स्पीड के, 240 किलोमीटर के। तो वो कह रहा है कि पहले से जितना टाइम लेता है उससे कितना ज्यादा टाइम लेगा। पहले 5 घंटे लेता था, अब 10 घंटे ले रहा है, यानी कितना टाइम ज्यादा ले रहा है, तो 5 आवर्स ज्यादा ले रहा है। मोस्टली स्टूडेंट इसको 10 आवर टिक करके आते हैं, लेकिन उसने स्पेशल मेंशन कर रखा है कि how much more time will take it, तो कितना अधिक समय लगेगा पहले से। तो पहले 5 घंटे लगते थे 240 किलोमीटर को तय करने में, अब 10 घंटे लग रहे हैं, तो पहले से तो 5 घंटे ज्यादा लग रहे हैं ना, तो ऑप्शन नंबर 2 हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, 5 घंटियां सुबह 9 बजे एक साथ बजती हैं, पहली 12 सेकंड पर, फिर 18 सेकंड पर, फिर 24 सेकंड पर, फिर 36 सेकंड पर, फिर 45 सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। तो घंटियां पुनः किस समय एक साथ बजेंगी? 100% ये क्वेश्चन आपको हर पीजीटी, हर टीजीटी, हर नॉन टीचिंग पोस्ट में आपको देखने को मिलेगा। कई बार तो वो दे देता है कि एक सर्किल है, एक एथलीट दौड़ते हैं सर्किल के चारों ओर। कई बार वो देता है कि एक रेस है, इस रेस पर सारे भागते हैं। और अब ये घंटियों वाला क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन का जो सॉल्विंग वे है वो एक ही रहेगा, पर फिगर्स चेंज हो रहे हैं, क्वेश्चन का टाइप चेंज हो रहा है, लेकिन क्वेश्चन बार-बार वही पुट कर रहा है। मैंने आपको बताया था पहले सेक्शन में, आपको बताया था कि इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। और कल मैंने जब आपको पीजीटी इंग्लिश का क्वेश्चन सॉल्व करवाया था, तब भी मैंने आपको इस प्रकार का एक क्वेश्चन वहां दिखाया था। तो आप क्या कीजिए, वो कह रहा है कि पहले तो 9 बजे, कितने बजे, 9 बजे सारी घंटियां एक साथ बजती हैं, एक साथ उनको स्टार्ट किया जाता है, तो यानी 9 बजे तो वो एक साथ बजती हैं। उसके बाद अगर बजने के बाद 12 सेकंड बाद पहली घंटी बजती है, फिर दूसरी घंटी एक और घंटी है जो 18 सेकंड में बजती है, फिर 24 सेकंड में तीसरी फिर घंटी बजती है कोई और। तो बताना है कि 9 बजे के बाद ये फिर कब बजना स्टार्ट करेंगी। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना होता है, जो डाटा दिया होता है उनका एलसीएम लेना होता है। एलसीएम आपको या तो आप इस प्रकार से ले लीजिए, 12, 18, 24, 36 और 45, नहीं तो आप दूसरा तरीका भी मैंने जो आपको बताया था पहले लेक्चर में, आप वो भी यूज कर सकते हो।
दूसरा तरीका देखिए स्टूडेंट क्या होता है, जो बारह है, बारह के आप प्राइम फैक्टर कर लीजिए। प्राइम फैक्टर क्या होते हैं, इसको मैं दो इन दो की स्क्वायर इंटू तीन में लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ क्योंकि दो को लिखूंगा मैं चार, चार गुना तीन लिख सकता हूँ। फिर मैं अठारह को क्या लिख सकता हूँ, अठारह को स्टूडेंट मैं दो इंटू तीन की स्क्वायर लिख सकता हूँ, तीन तिया नौ, नौ, नौ दूनी अठारह। फिर मैं चौबीस को क्या लिख सकता हूँ, चौबीस को स्टूडेंट मैं दो की क्यूब इंटू तीन लिख सकता हूँ। उसके बाद मैं छत्तीस को क्या लिख सकता हूँ, छत्तीस को मैं दो की स्क्वायर इंटू तीन की स्क्वायर लिख सकता हूँ। उसके बाद मैं पैंतालीस को क्या लिख सकता हूँ, पैंतालीस को मैं तीन की स्क्वायर इंटू पाँच की पावर वन लिख सकता हूँ। ये होता है इसको प्राइम फैक्टर में बदलना। अब प्राइम फैक्टर के बाद एलसीएम होता है ना स्टूडेंट, वो होता है मैक्सिमम पावर वाला। अब दो की मैक्सिमम पावर कितनी है, दो की मैक्सिमम पावर है तीन, और तीन की मैक्सिमम पावर कितनी है दो, और पांच की मैक्सिमम पावर कितनी है वन। तो यहां से आपका एलसीएम आ चुका है दो की पावर तीन यानी आठ, तीन की स्क्वायर यानी नौ, और पांच की पावर वन यानी पांच। तो आठ पाँच चालीस, चालीस को नौ से मल्टीप्लाई किया तो थ्री सिक्सटी। तो जो हमारा एलसीएम आ गया वो आया थ्री सिक्सटी। ये तो आपको समझाने के लिए था, आप और जल्दी इसको निकाल सकते हैं यदि आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी अच्छी है। तो यहाँ से हमारा एलसीएम कितना आ गया थ्री सिक्सटी, यानी वो नौ बजे तो नौ बजे वो सारी घंटियां एक साथ बजी थी, उसके बाद वो तीन सौ साठ सेकंड बाद फिर बजती हैं एक साथ। तीन सौ साठ सेकंड यानी अगर इसको मिनट में बदला जाए तो मैं साठ का डिवाइड कर दूंगा और ये छह मिनट बाद बजेंगी, यानी नौ बजे तो बजती थी, नौ बजे के बाद ये कब बजेंगी, नौ बजकर छह मिनट पर एक साथ फिर बजेंगी। इस प्रकार फिर नौ बज के बारह मिनट पर एक साथ बजेंगी, फिर नौ बज के अठारह मिनट पर एक साथ बजेंगी, यानी लगातार छः छः के रूप में इनका एलसीएम आता रहेगा। तो फिर ये नौ बजकर छः मिनट में एक साथ बजेंगी। पहले नौ बजे बजती थी, नौ बजे के बाद तीन सौ साठ सेकंड में के बाद ये फिर बजेंगी। सेकंड का तो कोई काम नहीं है, फिर मिनट में बदल लिया, मिनट तक छः, तो नौ बजकर छः मिनट पर फिर दोबारा बजेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, जो फिर आपको हर पीजीटी के एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, हर टीजीटी के एग्जाम में। मेरा एक ही एम है कि आपको उन सभी क्वेश्चनों से रूबरू करवाना जो आपके एग्जाम में बार-बार DSSSB पूछ रहा है। इन क्वेश्चनों को करने के बाद जब आप अपना एग्जाम देने जाओगे तो आपको एक बात श्योर है, आपको ये सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करेंगे। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नौ सेमी त्रिज्या और पंद्रह सेमी ऊंचाई वाले एक शंकु को पिघलाकर, यानी पहले एक शंकु था हमारे पास, ठीक है, ये कौन था, इसकी नौ सेमी तो क्या थी, रेडियस थी, और पंद्रह सेमी इसकी हाइट थी।
इसको मेल्ट करके अपने को एक सिलेंडर बनाना है। क्या बनाना है? सिलेंडर। और उस सिलेंडर की अपने को डायमीटर बतानी है, क्या डायमीटर है उसकी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने का एक तरीका है, और ये क्वेश्चन बार बार DSSSB अपने एग्जाम में पूछ रहा है। क्या होता है, आपके, आपको एक शेप दी होती है, क्या दी होती है? शेप। उसको दूसरी शेप में चेंज करना होता है। तो आप जब भी किसी शेप को दूसरी शेप में लाओगे तो उस शेप को पहले मेल्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? पिघलाना पड़ेगा। फिर जब वो मेल्ट अपने को मटेरियल मिल जाएगा, उस मेल्ट से अपने को दूसरी शेप बनाएंगे। आप यहां से एक चीज सीखेंगे कि किसी भी शेप को जब मेल्ट करते हैं तो उसी मेल्ट से दूसरी शेप बनाते हैं। यानी जब मैं इस दूसरी शेप को मेल्ट करूंगा और ये वाला मेल्ट मटेरियल और ये वाला मटेरियल आपस में बराबर होगा, ये बात आपको कंफर्म हो जानी चाहिए। यानी कोई शेप है, आज आपके पास एक कुर्सी है, वो कुर्सी टूट जाती है तो आप उस कुर्सी को कबाड़िए को बेच देते हैं, तो कबाड़िया जाके आगे जब ये फैक्ट्री में जाता हुआ टूटा हुआ मटेरियल तो वो मेल्ट होता है, उसी मेल्ट से वो दूसरी कुर्सी बनाते हैं। यानी इन दोनों का जो मटेरियल है वो सेम है। जब इनको शेप को मेल्ट करेंगे तो मेल्ट का मतलब पता क्या होता है स्टूडेंट? वो होता है वॉल्यूम प्राप्त होना। क्या होता है? वॉल्यूम। किसी भी शेप को मेल्ट करते हैं तो उसका वॉल्यूम मिलता है। यानी मैंने एक शेप को मेल्ट किया तो उसका वॉल्यूम मिल गया, उस वॉल्यूम से मैंने दूसरी शेप बना दी। यानी जब इस शेप को मैं मेल्ट करूंगा तो इसका भी वॉल्यूम सेम होगा, यानी दोनों शेप का वॉल्यूम क्या होगा? सेम होगा। जब एक शेप को मेल्ट करके दूसरी शेप में बदलते हैं तो दोनों का वॉल्यूम हमेशा क्या रहता है? बराबर। इसमें क्या हो रहा है, इसमें अपने शंकु को मेल्ट कर रहे हैं और अपने क्या बना रहे हैं, एक सिलेंडर बना रहे हैं। यानी शंकु का वॉल्यूम यानी कोन का वॉल्यूम और सिलेंडर का वॉल्यूम, दोनों का वॉल्यूम क्या होगा? सेम होगा। दोनों को मैं इक्वल रखूंगा और इक्वल रखने से अपने पास रेडियस आ जाएगी और रेडियस को दुगना कर दूंगा तो डायमीटर आ जाएगी। तो करते हैं अपने, अपने को क्या चाहिए? बेलन, सिलेंडर। तो सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है स्टूडेंट? सिलेंडर का वॉल्यूम होता है, अपने को ये चीज पता है, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। और उधर से कोन का, जो कोन का वॉल्यूम होता है वो वन थर्ड होता है शंकु का, याद रखना। जो शंकु या कोन का वॉल्यूम होता है वो सिलेंडर का वन थर्ड होता है। तो वन थर्ड क्या हो गया? One third, one upon three और pi r square L. H की जगह मैं एल कर देता हूं तो एच की जगह एच भी रख सकते हैं। तो पाई से पाई मैंने कट कर दिया, यहाँ मेरे पास आर आ गया, इसको आर वन मान लेता हूँ, इसको are to मान लेता हूँ, इसको एच वन मान लेता हूँ, इसको एल टू मान लेता हूँ। जो भी आपने काटेंगे नहीं इनको, आप यहाँ से तो कट जाएंगे, ये समझाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने क्या कर दिया, पाई से पाई काट दिया। यहाँ मेरे पास क्या था, सिलेंडर, और यहाँ मेरे पास कोन था। इसका तो आ गया था पाई आर स्क्वायर एच, इसके आ गया था वन अपॉन थर्ड था उसका पाई आर स्क्वायर एल।
अब पाई से पाई मैंने स्टूडेंट कैंसिल कर दिया। यहाँ देखिए स्टूडेंट, यहाँ आर कितना दे रखा है, आर मुझे ज्ञात करना है सिलेंडर में, यानी रेडियस मुझे पता करनी है। एच कितना दे रखा है, एच पैंतालीस दे रखा है, कितना दे रखा है पैंतालीस, दोनों को मैंने बराबर रख दिया था, वन थर्ड। आर कितना दे रखा है, आर नौ दे रखा है, तो नौ की स्क्वायर यानी नौ इंटू नौ, और एच कितना दे रखा है यानी एल कितना दे रखा है पंद्रह, तो यानी मैं पांच पे काट दूंगा इसको। यहां मेरे पास R square into forty five equal to one third into nine into nine into पंद्रह था, तीन से मैंने इसको कट कर दिया स्टूडेंट। कट करने के बाद देखिए यहां से मैं इसको नाइन पे कट कर सकता हूं और ये नाइन नाइन से कट हो जाएगा, यानी यहां पर स्टूडेंट मेरे पास क्या बच गया, यहां पर मेरे पास पंद्रह बचा। I think थोड़ी सी मिस्टेक हो चुकी है कैलकुलेशन में, दोबारा देखते हैं अपने। यहाँ था आर इंटू फोर्टी फाइव और यहाँ क्या था one third into nine into nine into fifteen. तो यहाँ से मैंने इसको काट दिया, कितने पे कट गया, यहाँ से ये कट गया तीन पर, कितने पे कट गया तीन पर। यहाँ R square into forty five आ गया और यहाँ आ गया तीन इंटू फिफ्टीन कितने थे फोर्टी फाइव इंटू नाइन आ गया। यहाँ से फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव कट चुके हैं, तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई नौ। आर स्क्वायर की वैल्यू नौ आई है स्टूडेंट, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई तीन। यहां से मुझे सिलेंडर की रेडियस पता चल गई तीन, लेकिन उसने क्या पूछा डायामीटर, डायामीटर रेडियस का क्या होता है दुगना होता है, तो तीन और तीन कितने हो गए छः। यहां से मेरे पास डायामीटर कितना आ गया स्टूडेंट छः। तो जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है स्टूडेंट वो हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखिए, एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर चालीस परसेंट की छूट देता है, उसके बाद भी बीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है। चौबीस सौ रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु के लिए दुकानदार कितना क्रय मूल्य भुगतान करता है। एक shopkeeper allows a discount of forty percent on his article and still makes a profit of twenty percent. How much cost price does shopkeeper pay for an article? Market price is चौबीस सौ रुपये। अब आपको एक लाइन इससे पता चल चुकी होगी, एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर चालीस परसेंट की छूट देता है। मार्केट चालीस परसेंट की छूट माने चालीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है दो बटे पाँच, ये आपको मैंने बता चुकी है परसेंटेज वाले चैप्टर में। यानी मार्केट प्राइस पर चालीस परसेंट का डिस्काउंट, यानी वो पांच रुपये अगर उसका मार्केट प्राइस है, यानी कितना, अगर इस बात से एक बात आपको पता होनी चाहिए, चालीस परसेंट माने दो अपॉन फाइव। अगर मार्केट प्राइस पाँच रुपए है, मार्केट प्राइस कितना है? पाँच रुपए, दो रुपए का डिस्काउंट देता हूं तो कितने रुपए की बेचूंगा मैं? तीन रुपए की। यानी इस बात से एक बात तो क्लियर हो चुकी है, यानी दुकानदार चालीस परसेंट की छूट देता है, चालीस परसेंट की फ्रैक्शन टू अपॉन फाइव, यानी फाइव यदि मार्केट प्राइस है और दो रुपए की छूट दे रहा है तो एसपी कितना हो गया? सेलिंग प्राइस, यानी कितने का बेच रहा है वो? तीन का। अब कह रहा है उसके बाद उसे बीस परसेंट का लाभ होता है, बीस परसेंट का लाभ यानी बीस परसेंट की फ्रैक्शन कितनी होती है? वन अपॉन फाइव, यानी पाँच रुपए की चीज कोई खरीद रहा है और उस पर उसको एक रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, यानी यहां से तो मेरे को पता चला कॉस्ट प्राइस कितना आ गया पाँच, और पाँच रुपए की कोई चीज खरीदी उस पर एक रुपए का प्रॉफिट लिया, यानी वो कितने में बेच दी? छः रुपए में। यहाँ तो सेलिंग प्राइस तीन है और यहाँ सेलिंग प्राइस कितना है? छः, तो दोनों को मैं बराबर कर लूँगा। आपने इसको रेशो वाले चैप्टर में मेरे देखा होगा, यहाँ मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो देखा कितना आया था, यहाँ आया था पाँच की कोई चीज़ थी उस पर दो का डिस्काउंट दिया था, तीन की लगी थी, और यहाँ से अपने को छः रुपये की बेची थी और पाँच रुपये की खरीदी थी, यानी यहाँ से कॉस्ट प्राइस आ गया था, यानी कोई चीज़ पाँच रुपये की खरीदी उस पर एक रुपये का प्रॉफिट लिया तब बेची, यानी कितने की बिकी वो? छः की बिकी। तो यहाँ से मैं दोनों को बराबर कर लूँगा, दोनों को बराबर करने का एक ही तरीका है, दोनों का मल्टीप्लाई कर दो अट्ठारह, यहाँ से इनका मल्टीप्लाई किया तीस और यहाँ से इसका मल्टीप्लाई कर दिया पंद्रह, यानी यहाँ से मेरा मार्केट प्राइस तो कितना आ गया, प्राइस तीस, सेलिंग प्राइस कितना आ गया अट्ठारह और सीपी कितना आ गया पंद्रह। लेकिन वैसे मार्केट प्राइस देखिए कितना दे रखा है, चौबीस सौ रुपये, कितना दे रखा है यहाँ दे रखा है चौबीस सौ, यहाँ कितना है तीस, तो मैं तीस को किसके बराबर रख लूँगा, चौबीस के, किसके बराबर रख लूँगा, चौबीस सौ के। तो यहाँ से एक जीरो से जीरो कैंसिल होगी और एक का रेशियो देखिए कितना आ गया एट्टी, कितना आ गया एटी। यहाँ से अपने से पूछा है क्रय मूल्य कितना भुगतान करेगा, क्रय मूल्य का जो अनुपात था वो था अट्ठारह, तो मैं अट्ठारह को एटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा। ठीक है स्टूडेंट, जैसे ही आप अट्ठारह को एटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको आपका वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है स्टूडेंट, कितनी थी, शायद पंद्रह थी, पंद्रह थी वो, पंद्रह रेशो था हमारे पास, पंद्रह अठारह नहीं था पंद्रह था, तो पंद्रह आठे एक सौ बीस, तो हमारा क्रय मूल्य कितना आ गया बारह सौ रुपये। अगर वो पूछता कि सेलिंग प्राइस कितना आएगा तो आपको एक की वैल्यू कितनी आई थी एटी, तो सेलिंग प्राइस कितने की थी अठारह, तो अठारह से मल्टीप्लाई कर लेते तो चौदह सौ चालीस हमारे पास आ जाते। लेकिन उसने पूछा था कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस कितना आ गया बारह सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक व्यक्ति की आय पचानवे हज़ार है, यानी उसकी इनकम कितनी है नाइन्टी फाइव थाउजेंड, उसका एक्सपेंडिचर है यानी उसका व्यय कितना है सेवेंटी फाइव थाउजेंड। यदि उसकी आय में पहले उसकी इनकम कितनी थी? पिचानवे हज़ार। अब वो कहता है कि उसकी इनकम में अट्ठारह परसेंट और बढ़ा दो और व्यय यानी एक्सपेंडिचर में बारह परसेंट और बढ़ा दो, तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। यानी पहले कुछ बचत होती होगी, अब जो बचत आएगी बताइए पहले से कितनी परसेंट बड़ी होगी उसकी बचत, कितनी परसेंट यानी कितना चेंज आया होगा। तो आपको एक लाइन तो यहाँ से पता चल चुकी होगी सेविंग क्या होती है। सेविंग होती है आप जितना इनकम कमा रहे हैं उसमें से आप यदि अपना खर्चा घटाते हैं, एक्सपेंडिचर घटाते हैं, तो वो आपकी क्या होती है? सेविंग। मेरा इनकम कितनी थी? नाइन्टी फाइव थाउजेंड और यहाँ से मेरा खर्चा कितना था? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो यानी पहले जो मेरी सेविंग थी वो थी बीस हज़ार रुपये। पहले मेरी सेविंग कितनी थी? बीस हज़ार रुपये। यानी इस पहली लाइन से मेरे को ये तो पता चल गया कि मेरा इनकम इतनी थी, मेरा खर्चा इतना था, तो यानी मेरी सेविंग कितनी होगी? ट्वेंटी थाउजेंड। अब वो क्या कह रहे हैं कि मेरी इनकम में अट्ठारह परसेंट बढ़ा दो, तो मेरी पहले इनकम थी नाइन्टी फाइव थाउजेंड, अब कह रहा है कि उसमें अट्ठारह परसेंट और बढ़ा दो, तो आप अट्ठारह परसेंट ज्ञात करो, फिर दोनों को जोड़ो तो वो आपकी इनकम आ जाएगी। फिर व्यय में कितना? पिचहत्तर हज़ार थी, उसमें बारह परसेंट निकालो, उसमें जोड़ो, वो आपकी क्या हो जाएगी? आय। फिर उसको पहले वाली बचत से क्या करो? कंपेयर करो। ऐसा करोगे तो आपको ज़्यादा पड़ जाएगा। आपकी सेविंग तो कितनी आ गई थी पहले? बीस हज़ार, अब आपकी आय अठारह परसेंट बढ़ानी है, यानी पिचानवे हज़ार का आप डायरेक्ट एक सौ अठारह परसेंट निकाल लो। आप एक सौ अठारह परसेंट परसेंट हटाओगे तो क्या आ जाएगी? सौ लग जाएगी, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी। जब इनको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तब आता है एक लाख बारह हज़ार सौ। तो यानी नई मेरी सेविंग कितनी होगी? एक लाख बारह हज़ार सौ। यानी आप DSSSB के जब क्वेश्चन देखोगे तो उनकी कैलकुलेशन बहुत बड़ी होती है। यहाँ से जो मेरी नई से नई इनकम आई थी वो कितनी आ गई? एक लाख बारह हज़ार सौ। अगर मैं एक्सपेंडिचर को बारह परसेंट बढ़ाता हूँ, यानी पिचहत्तर हज़ार का एक सौ बारह परसेंट निकालता हूँ, तो एक सौ बारह परसेंट हटाऊंगा सौ लग जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कट गई। सात सौ पचास को यदि मैं एक सौ बारह से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरा एक्सपेंडिचर कितना आ गया? चौरासी हज़ार। कितना आ गया स्टूडेंट? चौरासी हज़ार। तो यहाँ से मुझे पता है इनकम में से अगर खर्च घटा दूँ तो मेरी सेविंग आ जाएगी। तो जो मेरी नई सेविंग आएगी स्टूडेंट आएगी वो अट्ठाईस हज़ार सौ। आपको ध्यान है जो पहले मेरी सेविंग कितनी थी, पहले मेरी सेविंग थी स्टूडेंट बीस हज़ार। कितनी थी? बीस हज़ार। अब सेविंग कितनी है? अट्ठाईस हज़ार सौ।
यानी यहाँ से मेरी सेविंग बढ़ गई आठ हज़ार सौ रुपये। कितने पर बढ़ी? बीस हज़ार पर। कितने पर बढ़ी? बीस हज़ार पर। परसेंट निकालना है तो दो जीरो से दो जीरो कट चुकी है, दो जीरो से दो जीरो कट चुकी है, यानी एट्टी वन अपॉन टू, यानी यहाँ से काटता हूँ तो फोर्टी अपॉन फाइव परसेंट आता है, जो कि थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स ने कुल एक सौ अस्सी रुपये में चालीस पेंसिल खरीदी और एक सौ अस्सी रुपये में दो दर्जन पेन खरीदे, तो एक पेन और एक पेंसिल के मूल्य के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। यानी अपने को पूछ रहा है कि एक पेन कितने में खरीदा और एक पेंसिल कितने में खरीदी, उसके बीच का डिफरेंस बताइए। तो यहाँ से अपने को दो चीज़ें खरीद रहे हैं, तो पेन और एक पेंसिल। तो चालीस पेंसिल यानी फोर्टी पेंसिल कितने रुपए में खरीदी? एक सौ अस्सी रुपये में। अगर मैं एक पेंसिल पूछता हूँ तो एक पेंसिल कितने में आ जाएगी? वन एट्टी अपॉन फोर्टी इतने में आएगी। आपने यूनिटरी लॉ पढ़ा होगा, एक एक नियम पढ़ा होगा। कोई चीज़ दस पेन यदि बीस रुपये में आते हैं तो एक पेन कितने में आएगा? दो रुपये में, यानी बीस बटे दस कर दिया आपने। उसी प्रकार मैंने यहाँ लगा लिया, वन जीरो से वन जीरो कट जाएगा, तो यानी और काटूँ तो ये नौ अपॉन टू आ गए, यानी एक पेंसिल मेरे को साढ़े चार रुपये में पड़ी। कितने रुपए में पड़ी? साढ़े चार रुपये में। उसी प्रकार दो दर्जन पेन, यानी दो दर्जन में कितने, टू डजन में ट्वेंटी फोर होते हैं, तो ट्वेंटी फोर मैंने कितने में खरीदे? वन एटी में। यहाँ से मैं और निकालूं तो एक पेन आ जाएगा one eighty upon twenty four. ये बारह के टेबल से कट रहे हैं, बारह दूना चौबीस और बारह पंद्रह एक सौ अस्सी, तो पंद्रह को और काटता हूँ साढ़े सात, यानी एक पेन कितने में खरीदा? साढ़े सात में। एक पेंसिल कितने में खरीदी? साढ़े चार रुपये में। दोनों का डिफरेंस कितना आ गया? तीन रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए अनुपात बी पाँच अनुपात छः है, बी अनुपात सी छः अनुपात सात है, तो बताइए ए प्लस बी अनुपात बी प्लस सी अनुपात सी प्लस ए अनुपात क्या होगा। अगर अभी आपने क्वेश्चन देखा होगा, तीसरा या चौथा क्वेश्चन था, आपने देखा होगा मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस, इनका रेशो कितना था? इनका रेशो पाँच अनुपात तीन था। फिर एक रेशो और था, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस कितना था, यहाँ से आप पता लगा सकते हैं कितना था, पाँच अनुपात छः। यहाँ सेलिंग तीन था और यहाँ सेलिंग छः था, तो दोनों को मैंने बराबर किया था। दोनों को बराबर करने का तरीका मैंने आपको बताया था, मार्केट प्राइस सेलिंग प्राइस, ये पाँच ये तीन था, इसको नीचे रखना था छः और यहाँ पाँच रखना था कॉस्ट, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करना था, दोनों को बराबर करने का तरीका यही था। और ये क्वेश्चन एक फिक्स आता है, तो इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करते थे, फिर इनका मल्टीप्लाई करते थे, फिर इनका मल्टीप्लाई करते थे, तो यहाँ से अपने को तीनों का रेशो निकल सकता था। अब अपने पास तीन फिर व्यक्ति हैं, ए बी कितना दे रखा है? पाँच अनुपात छः, और बी सी कितना दे रखा है?
बी सी, बी कितना दे रखा है छः, सी कितना दे रखा है सात, यानी इस बार तो बाय the way आपके पास बी बराबर आया है, दोनों बार बी क्या है बराबर आया है। हर बार बी बराबर नहीं आता, हर बार बीच वाला बराबर नहीं आता, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, तो इस प्रकार हमारा ए बी सी का रेशो निकल जाता है। यहाँ तो क्या तीनों के तीनों दोनों सेम है बी बी, तो यहाँ से ए बी और सी का रेशो निकल गया पाँच अनुपात छः अनुपात सात, यानी ए की वैल्यू कितनी आ गई पाँच, बी की वैल्यू कितनी आ गई छः और सी की वैल्यू कितनी आ गई सात। तो यहाँ अपने रख सकते हैं, पुट कर सकते हैं। ए की वैल्यू आई थी पाँच और बी की वैल्यू कितनी आई छः, यानी ए बी कितना हो गया ग्यारह, बी बी की वैल्यू कितनी आई छः और सी की वैल्यू कितनी आई थी सात, बारह और छः और सात कितने होते तेरह। उससे पर उसके उसके बाद सी की वैल्यू कितनी थी सात, ए की वैल्यू कितनी थी पाँच, सात और पाँच कितने होते बारह। तो अपना अनुपात है ग्यारह अनुपात तेरह अनुपात बारह। तो देखिए ऑप्शन नंबर पहला हमारा बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये बहुत इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डब्ल्यू एक्स वाई जेड का जो अनुपात है पाँच अनुपात छः अनुपात नौ अनुपात बारह के अनुपात में लाभ साझा करते हैं, यानी इनको लाभ मिलता है इस रेशो में। यदि एक्स और वाई को कुल मिलाकर पैंतालीस हजार रुपये मिलते हैं तो वाई और जेड को कुल मिलाकर कितना मिलेगा। इस प्रकार के छुटमुट से क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन आपको प्रत्येक एग्जाम में चार या पांच मिल जाएंगे। तो वो क्वेश्चन कभी भी स्किप नहीं करने चाहिए। और जो क्वेश्चन मिलते हैं ना स्टूडेंट, वो हमेशा रेशो के ही मिलते हैं। जो अभी आपको ए बी का रेशो पूछा था, या तो वो मिलेगा या फिर ये मिलेगा, या एक क्वेश्चन और आपने देखा होगा कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन होता है, मल्टीप्लाई करना होता है आपस में, तो ये तीन चार क्वेश्चन तो आपको बहुत ईजी मिल जाएंगे। तो यहां से अपने को इनका रेशो दे रखा है ये वाला, फिर बता रखा है कि एक्स और वाई को पैंतालीस हजार मिलते हैं, पूछा कि वाई और जेड को कितने मिलेंगे। अगर मैं देखूं एक्स और वाई, एक्स और वाई को रेशो में कितना मिलता है, रेशो में लाभ मिलता है पंद्रह का, कितने का मिलता है पंद्रह का। यहां से अगर आपने एक चीज नोटिस की होगी तो एक्स और वाई को तो पैसों में तो मिलता है कितना फोर्टी फाइव थाउजेंड लाभ, लेकिन रेशो में कितना लाभ मिलता है, रेशो में मिलता है छः अनुपात पाँच का। तो छः और नौ कितने होते हैं पंद्रह, रेशो में तो दोनों का टोटल मिल रहा है पंद्रह और वैसे कितना मिल रहा है पैंतालीस हजार। यानी यहां से मैं एक यूनिट का मान निकाल सकता हूं पैंतालीस हजार अपॉन पंद्रह, तो पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी एक यूनिट का मान आ गया तीन हजार। यानी एक यूनिट में कितने का लाभ हो रहा है तीन हजार का। तो यहां से पूछा था अपने को वाई और जेड को कितना मिलता है लाभ, तो वाई का देखिए, वाई सॉरी डब्ल्यू का कितना है, डब्ल्यू का पांच और जेड का कितना है बारह, यानी सत्रह यूनिट का लाभ कितना होगा। तो एक यूनिट का लाभ तो था तीन हजार रुपये, यानी एक इकाई का मान था तीन हजार रुपये, तो सत्रह यूनिट का मान कितना होगा, तो सत्रह से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो सत्रह तिया इक्यावन, तो इक्यावन हजार का लाभ होगा किनको, डब्ल्यू और जेड को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन पीजीटी हिस्ट्री में पूछा गया है स्टूडेंट। मैंने फिगर्स को चेंज किया है, क्वेश्चन दो तीन बार ऐसा पूछ चुके हैं। अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे टेकल करते हैं बात करते हैं। कहता है छत्तीस वस्तुएं चौबीस रुपए में खरीदी। पहले तो वो कह रहा है कि मैंने कॉस्ट प्राइस यानी आर्टिकल छत्तीस खरीदे हैं चौबीस रुपए में। फिर कह रहा है कि मैंने बेच दिए, कितने बेचे, चौबीस बेच दिए मैंने छत्तीस रुपए में। क्या कह रहा है, पहले छत्तीस कोई वस्तुएं खरीदी थी मैंने चौबीस रुपए दे के, फिर उनमें से चौबीस वस्तुएं बेच दी मैंने छत्तीस रुपए में। यानी उल्टा सीधा कर रहे हैं, आप कंफ्यूज मत हो जाना। यानी एक बार तो छत्तीस वस्तुएं खरीद रहा है और चौबीस वस्तुएं बेच रहा है, यानी बारह वस्तुएं अब भी उसके पास पड़ी हैं और छत्तीस खरीदी थी चौबीस रुपए में और बारह बे, चौबीस बेच दी छत्तीस रुपए में, यानी यहाँ से प्रॉफिट कमा रहा है और पूछ रहा है कि प्रॉफिट का परसेंट लिखिए। इस क्वेश्चन को करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप जो जितनी चीज़ें खरीद रहे हैं ना उतनी ही बेचिए तो आपको पता चल जाएगा। अब मैं सीधी सी बात एक फॉर एग्जांपल डेली रूटीन का एग्जांपल कराता हूँ। पांच वस्तुएं दस रुपए में खरीदी और पांच वस्तुएं बारह रुपए में बेच दी, तो आपको दो रुपए का प्रॉफिट हुआ ना। यानी अपना जो आर्टिकल था वो सेम था, क्या था, पांच ही खरीदी तो पांच ही बेच दी। तो आप क्या कीजिए, आर्टिकल सेम कर लीजिए, जितना खरीद रहे हैं उतना ही बेचिए, तो आपको आसानी से प्रॉफिट परसेंट निकाल सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, पहले छत्तीस है, छत्तीस को कितने में बेच रहा है, चौबीस रुपए में। फिर चौबीस आर्टिकल छत्तीस रुपए में बेच रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ, ये छत्तीस आर्टिकल हैं जो खरीदे हैं, इसको चौबीस में बदलता हूँ। यानी चौबीस कितने रुपए में खरीदेगा वो, चौबीस आर्टिकल कितने रुपए में खरीदेगा। अब इसको चौबीस बनाना है, क्या बनाना है, चौबीस। अगर आपको नहीं पता कि चौबीस कैसे बनाते हैं तो आप क्या कीजिए, छत्तीस, इस छत्तीस में इस चौबीस का डिवाइड कर दीजिए, तो ये तीन अनुपात दो पर कट गया। यानी इसको चौबीस बनाने के लिए, क्योंकि चौबीस तो ये है ना, चौबीस आर्टिकल बेच रहा है, तो मैं करता हूँ चौबीस ही खरीद लेता हूँ। इसको चौबीस बनाने के लिए मैं तीन बटे दो से गुना करूंगा। किससे गुना करूंगा, ये छत्तीस था, ये चौबीस रुपये में खरीद रहा था। अब ये चौबीस आर्टिकल है, छत्तीस में बेच रहा है। इसको छत्तीस बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, तीन बटे दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसको भी और इसको भी, सेम को करूंगा। तो इसको मैंने काटा तो ये कितने पे कट गया स्टूडेंट, सॉरी मैं दो बटे तीन से मल्टीप्लाई करूँगा, किससे करूँगा, दो बटे तीन से, तब ये चौबीस आएगा। तो छत्तीस को दो बटे तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ, यहाँ चौबीस को भी दो बटे तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो ये देखिए यहाँ से मेरे पास चौबीस आर्टिकल आ गए जो मैंने खरीदे थे स्टूडेंट, कितने रुपए में, सोलह रुपए में। कितने रुपए में खरीदे, सोलह रुपए में। चौबीस आर्टिकल सोलह रुपए में खरीदे और चौबीस ही आर्टिकल छत्तीस रुपए में बेच दिए। यानी यहाँ से मैंने छत्तीस आर्टिकल खरीदे थे, उसको मैंने चौबीस में बदल लिया। किस में बदल लिया, चौबीस में। तो जब मैंने चौबीस में बदला तो मुझे पता चला कि चौबीस आर्टिकल हैं वो मैंने सोलह रुपए में खरीदे हैं और चौबीस ही आर्टिकल मैंने कितने में बेच दिए, छत्तीस रुपये में बेच दिए। तो यहाँ से आपको पता चल चुका होगा कि आपका प्रॉफिट कितना है, क्योंकि अब दोनों आर्टिकल क्या हैं, बराबर। तो यहाँ से मुझे कितने रुपए का लाभ हुआ, बीस रुपए का लाभ हुआ। कितने रुपए पर, सोलह रुपए पर। तो स्टूडेंट यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ, ईजिली से मान निकाल सकता हूँ। ठीक है स्टूडेंट, अगर मैं काटूँ तो ये चार के टेबल से कट जाएगा पाँच, और ये चार के टेबल पे कट जाएगा चार, और ये पच्चीस पे कट जाएगा। तो पच्चीस पाँच है एक सौ पच्चीस परसेंट, यानी उसे जो प्रॉफिट हुआ वो एक सौ पच्चीस परसेंट हुआ है। तो आप इस क्वेश्चन को जब आराम से बनाएंगे तो आराम से बन जाएगा। मैं आपको जब एक्सप्लेन करता हूं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, आप खुद बनाओगे तो बहुत कम टाइम लगेगा। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीजीटी में फिर पूछा गया है वही शेप मेल्ट करने वाला। देखिए त्रिज्या बाईस सेमी और ऊंचाई सात सेमी के बेलन को पिघलाकर घनाभ बनाया जाता है। यानी यहाँ आपके पास एक सिलेंडर है, इस सिलेंडर को मेल्ट करना है और जब ये मेल्ट हो जाए तो इससे क्या बनाना है, आपको क्यूबॉइड बनाना है। आपको पता है कि जब अपने मेल्ट करते हैं किसी चीज़ को तो क्या मिलता है अपने को, वॉल्यूम मिलता है। इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम क्या होगा, बराबर होगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब कोई चीज़ मेल्ट करके दूसरी चीज़ बनाई जाती है तो अपने को दोनों चीज़ों का वॉल्यूम बराबर रखना होता है। इससे आपका आंसर आराम से निकल जाएगा। अगर मैं यहाँ से सिलेंडर का वॉल्यूम, आपको ध्यान है सिलेंडर के वॉल्यूम का क्या सूत्र था या फॉर्मूला था, आपको ध्यान होगा पाई आर स्क्वायर एच. ये तो किसका था, सिलेंडर का। और क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है L into B into H. तो देखिए बाईस सेमी और सात सेमी के बेलन को पिघलाकर एक घनाभ बनाया जाता है। तो जो घनाभ की चौड़ाई और ऊंचाई है वो बेलन की त्रिज्या के आधे के बराबर है। यानी यहाँ से अपने को जो क्यूबॉइड है उसकी जो अपने को विड्थ है और हाइट है वो क्या लेनी है, त्रिज्या को आधा करना है। त्रिज्या कितनी है, बाईस है, यानी रेडियस को आधा करना है तो ग्यारह ग्यारह लेनी है। यहाँ से पाई क्या उतना होता है, बाईस अपॉन सेवन और आर कितना है, बाईस इंटू बाईस, हाइट कितनी है सात, और यहाँ से अपने को विड्थ और हाइट लेनी है, वो कितनी है, रेडियस की हाफ ऑफ लेनी है। तो एल पता करना है, एल को एल लिख लेता हूँ ग्यारह इंटू ग्यारह, यहाँ से दो पे काटता हूँ तो दो कट गया, यहाँ से दो पे काटता हूँ दो पे फिर कट गया। नेक्स्ट देखिए मैं किस पे काटूंगा, इस सात को मैं सात से काट देता हूँ, तो यहाँ मेरे पास बचा बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस को फिर दो से किया तो कितना आ गया अट्ठासी, यानी जो मेरे पास लंबाई आई वो कितनी आई एटी एट सेमी। आप इजीली से इस क्वेश्चन को बना सकते थे, तीन ही लाइनों में इसका आंसर आ रहा था, बाकी कैलकुलेशन थी बस। वो कैलकुलेशन आपकी जितनी फास्ट होगी आप क्वेश्चन को उतना ईजिली और स्पीड से बना सकते हो और उतना ही उसमें एक्यूरेसी होगी क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स वाई से तीन गुना अधिक कुशल है और वाई को वाई कार्य को पूरा करने में तीस दिन लेता है, तो एक्स और वाई मिलकर कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। अब देखिए ये जो पूरा टॉपिक है टाइम एंड वर्क का मैं आपको बता चुका हूँ। अब अगर मैं इस टाइप को एक्सप्लेन करता हूँ तो इस टाइप को एक्सप्लेन करने में दस मिनट लगेंगे और ये लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट इस क्वेश्चन को बताता जाऊंगा, हल्का हल्का आपको समझ आता रहेगा क्योंकि आपने टाइम एंड वर्क का लेक्चर देखा है तो आपको ईजिली समझ जाओगे। अब कह रहा है कि एक्स वाई से तीन गुना अधिक कुशल है, यानी उसकी एफिशिएंसी है। आपको एक चीज़ तो पता होगी कि जो एक्स है वो वाई से तीन गुना कुशल है, यानी इनका रेशो कितना आ जाएगा, थ्री अपॉन वन आ जाएगा। अगर वाई, वाई के पास एफिशिएंसी एक है तो एक्स के पास कितनी होगी, तीन होगी, क्योंकि इसने खुद ने कहा है कि जो एक्स है वो वाई से तीन गुना अधिक कुशल है। आप याद रखना जो एफिशिएंसी होती है ना स्टूडेंट, जो एफिशिएंसी होती है, क्या एफिशिएंसी यानी कुशलता, हमेशा क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। क्या होती है स्टूडेंट, व्युत्क्रमानुपाती। तो वन अपॉन डी यानी जो एफिशिएंसी होती है वो डेज के व्युत्क्रमानुपाती होती है, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है, डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है। यानी अगर इसको बढ़ाऊंगा तो ये कम हो जाएगी, इसको घटाऊंगा तो ये बढ़ जाएगी। इसको हिंदी में व्युत्क्रमानुपाती बोलते हैं, इंग्लिश में शायद इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल बोलते हैं, मुझे ज़्यादा ध्यान नहीं है। तो ये व्युत्क्रमानुपात होती है। अगर मैं एफिशिएंसी को बढ़ाता हूँ तो नंबर ऑफ डेज क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। अगर इसको घटाता हूँ तो नंबर ऑफ डेज क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। यहाँ से देखिए, यहाँ से एक्स और वाई की एफिशिएंसी निकालता हूँ तो एक्स वाई से तीन गुना कुशल है, यानी ये तीन अधिक है और ये एक है। ये तो हो गया एफिशिएंसी का, किसका, एफिशिएंसी का। यदि नंबर ऑफ डे का निकालूं तो मैंने अभी आपको बताया था ये बिल्कुल उसके उल्टे होती है। अगर ये तीन है तो अब ये क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। यदि एक है तो ये क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। जो एफिशिएंसी होती है वो नंबर ऑफ डे के क्या होती है, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है। अगर इसको एफिशिएंसी को बढ़ाता हूँ तो नंबर ऑफ डे क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। अगर इसको घटाता हूँ तो नंबर ऑफ डे क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। अगर ये पहले बढ़ा हुआ था अब घट जाएगा, घटा था अब ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये बिल्कुल इसके उल्टा होता है। यहाँ से नंबर ऑफ डे का मेरे को रेशो चाहिए था, मिल गया। यानी एक्स किसी कार्य को एक दिन में करता है, वाई उसी कार्य को तीन दिन में करता है। यानी एफिशिएंसी से ये चीज़ अपने को मालूम हो चुकी है। तो रेशो में तो वाई कितने दिन में करता है, तीन दिन में, लेकिन वैसे कितने दिन में करता है, तीस दिन में। तो तीन यूनिट का मान किसके बराबर होगा, तीस के। तो यहाँ से एक यूनिट का मान आ गया दस डे में। तो वाई एक्स के पास कितना यूनिट है, एक, तो एक्स के पास एक यूनिट है, यानी एक्स उस काम को कितने दिन में करेगा, दस दिन में। देखिए यहाँ से एक्स किसी काम को दस दिन में कर रहा है और वाई उस काम को तीस दिन में कर रहा है। ये तो था समझाने का तरीका। अगर आप थोड़े से भी हिंट को पकड़ते तो आप यहाँ से डायरेक्ट निकाल सकते थे कि एक्स वाई से तीन गुना कुशल है। अगर वाई तीस दिन में कर रहा है तो उसमें तीन का भाग दे दीजिए, वहां से अपने पास क्या आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा। सीधी सी बात है, कोई काम यदि एक्स वाई से तीन गुना होशियार है, यानी ये तीन गुना होशियार है, ये एक गुना होश-, ये एक है, तो यहाँ से ये तीस दिन में कर रहा है तो ये कितने दिन में कर लेगा, दस दिन में ही कर लेगा। यहाँ से एक्स दस दिन में कर रहा है और वाई तीस दिन में कर रहा है, तो अपने को बताना है एक्स और वाई दोनों मिलकर कितने दिन में करते हैं। इसका आंसर स्टूडेंट आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओगे क्या होगा। और दूसरी बात, इस पूरे लेक्चर की पीडीएफ आपको स्टूडेंट हम मेरे टेलीग्राम चैनल DSSSB exam preparation जो नाम है वहाँ मिल जाएगी आपको। धन्यवाद।